नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? तो हमारे पास आज का टॉपिक है विशेषण विशेषण और विशेष्य। तो इसकी परिभाषा पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं भाई इसकी परिभाषा, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषताओं का वर्णन करने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। वह शब्द जो संज्ञा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताता है। आगे देखिए, यह विशेष क्या बताया गया है इसमें कि यह विशेषता संज्ञा के आकार की हो सकती है, अवस्था की हो सकती है, उसके रूप की हो सकती है, गुण की हो सकती है, स्वभाव, स्थिति आदि की विशेषता जो होती है। ठीक है, अभी कौन कौन से शब्द जो है विशेषण होते हैं, जैसे मोटा शब्द है, बुद्धिमान शब्द है, काला, गोरा, मूर्ख आदि ये उदाहरण के रूप में दिया जा रहा है। ठीक है, संज्ञा से संबंधित जो शब्द रहते हैं। ठीक है साथियों, संज्ञा से संबंधित, जैसे मोटा व्यक्ति, व्यक्ति वहाँ पर संज्ञा होगा। ठीक है, विशेषता क्या है, विशेषण क्या है, मोटा, बुद्धिमान लड़का। ठीक है, तो लड़का वहाँ पर संज्ञा है और लेकिन जिसकी विशेषता बताई जा रही है वो विशेष्य होता है साथियों। लड़का विशेष्य होगा और विशेषण है बुद्धिमान, मोटा व्यक्ति, व्यक्ति यहाँ पर विशेष्य है। ठीक है, बस काला, गोरा, मूर्ख व्यक्ति, ऐसे बहुत सारे विशेषण यहाँ पर लिखे गए हैं। आगे साथियों देखिए, आप विशेष्य की परिभाषा देखनी है। विशेष्य क्या है? विशेषण जिस शब्द की विशेषता बतलाता है उसे विशेष्य कहते हैं। जैसे राम बुद्धिमान है, बुद्धिमान कौन है भाई? राम है, तो विशेषण हो गया हमारे पास कौन सा विशेषण कौन है भाई? बुद्धिमान शब्द है। और विशेष्य क्या हुआ भाई? वो राम शब्द आ गया। ठीक है, इस तरह से। तो आगे साथी देखिए, ये जो विशेषण है, जब विशेष्य विशेष्य शब्द का प्रयोग विशेषण से पूर्व भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है। पूर्व यानी पहले, बाद में। देखिए विशेष्य, देखिए थोड़ा सा जल लाओ, तो यहाँ पर विशेष्य क्या है? वो संज्ञा शब्द होगा या सर्वनाम शब्द होगा। ठीक है, थोड़ा सा जल लाओ, ये विशेष्य है, और थोड़ा सा ये विशेषण है, परिमाणवाचक विशेषण है ना, पता ही होगा आप लोगों को, सुना है पढ़ा है आप लोगों को। तो भाई ये देखिए, विशेषण विशेष्य से पहले आया। ठीक है, सुंदर फल है, यहाँ पर सुंदर क्या है? विशेषण है, और फल जो है संज्ञा है, और ये विशेष ये क्या होगा? विशेष्य होगा। ठीक है, संज्ञा शब्द विशेष्य होगा। तो इस तरह से आगे देखिए साथियों, बाद में विशेष्य कैसे आता है? यह रास्ता लंबा है, रास्ता शब्द जो है संज्ञा है। ठीक है, और ये क्या है? विशेष्य होगा। ओके, ये विशेष्य है, लेकिन क्या हो रहा है कि भैया ये इसका जो विशेषण है वो बाद में दे रखा है। तो कहने का तात्पर्य है कई बार विशेष्य विशेषण से पहले आएगा तो कई बार बाद में भी आ जाता है। ठीक है, रास्ता लंबा है, यहाँ पर देखिए लंबा शब्द जो है बाहर बाद में आया है, यानी विशेषण बाद में आया है। तो इस तरह से विशेषण पहले भी आ सकता है या फिर विशेष्य के बाद में भी आ सकता है। तो कुल मिला के एक ही बात है। ओके, जैसे कि आपको पता ही है कि विशेषण के चार प्रकार होते हैं, चार भेद होते हैं। विशेषण मूलतः चार प्रकार के होते हैं, जिन्हें गुण, संज्ञा, जिन्हें गुण, संख्या, परिमाण के आधार पर विशेषणों के भेदों को निम्नांकित प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। तो यानी जिनको चार भागों में विभक्त किया गया है, गुण, संख्या, परिमाण के आधार पर, और साथ में एक सर्वनामिक विशेषण भी होता है। देख लेते हैं साथियों ये वाला स्ट्रक्चर। तो वही ये देखिए भाई, विशेषण के चार भेद हैं, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक और सर्वनामिक विशेषण। अगर हम बात करें परिमाणवाचक विशेषण की, तो इसके आगे दो भेद किए गए हैं, निश्चय परिमाणवाचक विशेषण और दूसरा है अनिश्चय परिमाणवाचक विशेषण, ठीक है। आगे देखिए संख्यावाचक विशेषण, तो इसके आगे दो भेद किए गए हैं, निश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण के आगे मुख्यतः छह भेद होते हैं साथियों, गणनावाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक, समूहवाचक, समुच्चयवाचक या समुच्चय बोधक जिसको कहा जाता है। आगे है प्रत्येक बोधक, ठीक है। जैसे छः के छः इंपॉर्टेंट है, कई किताबों में सात दे रखे हैं, दस दे रखे हैं, ग्यारह दे रखे हैं, लेकिन ये छः तो जानना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछे जा सकते हैं। आगे साथियों अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है, इसको भी नरेट करेंगे आगे। आगे हमारे पास है अंतिम जो भाग है वो है सर्वनामिक विशेषण। सर्वनामिक विशेषण का जो जो आगे भाग किए गए हैं वो अंत में किए गए हैं साथियों। देखिए संकेतवाचक जिसको निश्चयवाचक सर्वनाम भी कहा जाता है, वहीं पर है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, आगे है प्रश्नवाचक सर्वनाम, फिर है संबंधवाचक सर्वनाम, ठीक है। ये तो चार हो गए, लेकिन साथ ही व्युत्पत्ति के आधार पर, ठीक है, क्या है व्युत्पत्ति के आधार पर यानी बनावट के आधार पर भी सर्वनामिक भेद होते हैं, यानी व्युत्पत्ति के आधार पर सर्वनामिक विशेषण, ओके, व्युत्पत्ति के आधार पर सर्वनामिक विशेषण भी है, ओके। कौन कौन से मैंने जो पहले करवा रखा है, व्युत्पत्ति के आधार पर सर्वनामिक विशेषण मौलिक और यौगिक विशेषण होते हैं, ठीक है साथियों, उसको भी करवाएंगे अभी, वीडियो पूरा देख लीजिएगा अभी, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गुणवाचक विशेषण की, ठीक है जी, चलते हैं फिर। गुणवाचक विशेषण बहुत ही सरल है, इसमें क्या होता है भाई, पहले प्रकार आएगा विशेषण का, फिर विशेषताएं आएंगी, फिर उसका उदाहरण भी साथियों आपको साथ में बताता हूँ। गुणवाचक विशेषण साथियों जल्दी से देखिए, जिस शब्द से संज्ञा सर्वनाम के गुण, रूप, रंग आदि का बोध होता है वहाँ पर गुणवाचक विशेषण होता है। गुण का अर्थ केवल अच्छाई ही नहीं अपितु कोई भी विशेषता हो सकती है। तो कहने का तात्पर्य देखिए साथियों, यहाँ पर उदाहरण के रूप में बगीचे में सुंदर फूल हैं, तो सुंदर जहाँ पर एक प्रकार से गुणवाचक विशेषण है। आगरा स्वच्छ नगर है, स्वच्छ यहाँ पर गुणवाचक विशेषण है। नीलम बुद्धिमान है, ठीक है, बुद्धिमान यहाँ पर गुणवाचक विशेषण है। गली गंदी है, ठीक है, जो एक गुणवाचक विशेषण है। तो भाई इस प्रकार से गुणवाचक विशेषण आपके सामने आएंगे। आगे साथियों संख्यावाचक विशेषण, ठीक है, तो संख्यावाचक विशेषण वो होते हैं जहाँ पर जो शब्द संज्ञा सर्वनाम शब्द संख्या का बोध करवाए, यानी संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की संख्या का बोध करवाए कि ये कितने शब्द हैं, कितने लोग हैं, कितने है ना व्यक्ति हैं ऐसे, तो ये संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कि ये देखिए, दोनों भाई लड़ रहे हैं, देश का हर एक बालक वीर है, आज कक्षा में तीन विद्यार्थी अनुपस्थित हैं। तो भाई ये संख्या का बोध होता है, जहाँ पर संज्ञा सर्वनाम की संख्या बताई जाए वहाँ पर भाई ये हो गया संख्यावाचक। लेकिन एक बात जो बहुत गौर करने वाली है साथियों कि निश्चयवाचक सर्वनाम, सॉरी निश्चितवाचक सर्वनाम, निश्चित संख्यावाचक सर्वनाम, ये पहला भेद हो गया संख्यावाचक विशेषण में। और एक हमारे बाद एक एक और आता है अनिश्चित संख्यावाचक सर्वनाम। तो पहले हम निश्चित को पढ़ लेते हैं, जिसके हमने छह भेद आपको बताए थे। सबसे पहला सबसे पहला साथियों पूर्णांक बोधक। तो साथियों देखिए, निश्चित संख्यावाचक सर्वनाम में सबसे पहला भेद हमारे पास आ जाता है पूर्णांक। पूर्णांक जो है तो इसका बिल्कुल सटीक अंक से तात्पर्य लिया जा सकता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, पूर्णांक, पूर्णांक लिखा, पूर्णा यानी पूर्ण अंक की यहाँ पर बात हो रही है। तो देखिए, जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द एक पूर्ण संख्या की तरफ संकेत करता है उसे पूर्णांक बोधक विशेषण कहते हैं। देखिए यह जैसे ये उदाहरण है, एक लड़का स्कूल जाता है, चार आम ले आओ। तो साथियों ये क्या होगा, पूर्णांक विशेषण। आगे देखिए, अपूर्णांक बोधक विशेषण क्या है, अपूर्णांक बोधक विशेषण, विशेषण सॉरी। तो कहने का तात्पर्य है, पहले तो हमारे पास पूर्णांक आ गया, लेकिन अभी ऐसा विशेषण है निश्चित संख्यावाचक में दूसरा भेद जो आएगा कि भाई अभी जो संख्या है वो अपूर्ण है, ठीक है। तो देखिए भाई क्या है, जो सं, जो संज्ञा सर्वनाम शब्द का एक संख्या को ना बताते हुए संख्या के संकेतक बताए उसे अपूर्ण बोधक विशेषण कहते हैं। देखिए जैसे ऐसे शब्द आ जाए पौन, पौना कहते हैं ना, पौना है ना, सवा, ढेड़, ढाई। जैसे उदाहरण के रूप में एक वाक्य देखिए, मेरे पास सवा सौ रुपये हैं, अभी पौने चार बजे हैं। तो भाई ये होती है संख्या अपूर्ण बोधक। समझ में आया, और कुछ नहीं है। आगे देखिए साथी, क्रमवाचक विशेषण जब भी निश्चित संख्यावाचक विशेषण में आ जाता है। ये क्या है, जिसमें संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के द्वारा क्रमबद्धता को दिखाया जाए या दर्शाया जाए उसको क्रमवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे देखिए, पहला लड़का जहां आया, ठीक है, अगला वाक्य देखिए, नीता कक्षा में प्रथम आई। तो मतलब ये क्रमवाचक क्या है, जैसे एक के बाद एक, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, इस तरह से क्रम के अनुसार, क्रमानुसार जहाँ पर चल रहा हो, पहला, दूसरा, तीसरा, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, छठम, तो मतलब बस ये आपने याद रखना है, क्रम हो भाई, सिस्टमेटिक, ठीक है। तो ऐसे शब्द आ जाए वो क्रमवाचक निश्चित निश्चित संख्यावाचक विशेषण में आएँगे। आगे आ गया आवृत्ति। आगे क्या है, आवृत्ति। आवृत्ति में क्या है, जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के द्वारा निर्धारित आवृत्ति बताई जाए। कहने का तात्पर्य देखिए, मोहन तुमसे दुगना कमाता है, ऐसे शब्द आ जाए, चार गुना, तिगुना, एक गुना, पाँच गुना, दस गुना, ये आवृत्ति तो है। आवृत्ति का मतलब दोहराई, ठीक है। तो आवृत्ति या आवृत्ति मूलक या आवृत्तिवाचक जिसको हम कहा जाता है साथियों, वही है कि भाई दुगना, तिगुना, चुगना जैसे शब्द आ जाएँ, वहाँ पर क्या है, आवृत्तिवाचक विशेषण। ये हम निश्चित संख्यावाचक विशेषण के भेद कर रहे हैं, जो कि छह मुख्यतः माने जाते हैं। आगे देखिए समूहवाचक विशेषण क्या है साथियों, जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों से किसी प्राणी या वस्तु को समूह होने का बोध होता है, उन्हें समूहवाचक निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहा जाता है। देखिए साथियों, मेरे तीनों भाई आ जाएँगे, ठीक है, तीनों भाई समूह के रूप में है लेकिन है तीन, संख्या भी बता दी गई, तुम चारों विद्यालय जाओ, है ये बिल्कुल निश्चित संख्यावाचक विशेषण में, लेकिन इसको किसमें रखा गया है, समूहवाचक, ठीक है, समूहवाचक विशेषण में, समूहवाचक निश्चित संख्यावाचक विशेषण। आगे देखिए साथी, प्रत्येक बोधक विशेषण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है साथी, ये बहुत प्रश्न कई बार पूछा गया। प्रत्येक बोधक, प्रत्येक का मतलब क्या है, हर एक, जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द में हर एक का बोध कराया जाए वहां पर प्रत्येक बोधक विशेषण होता है, हर एक का। देखिए जैसे शब्द आ जाए, राम मेरे प्रति बहुत दयालु हैं, प्रति शब्द आ गया ना, मेरे प्रति, प्रति मतलब एक, मेरे प्रति, प्रति जहां पर क्या हो गया साथियों, प्रत्येक बोधक, ठीक है। एक एक व्यक्ति ने पानी पिया, ऐसे शब्द आ जाए तो प्रत्येक बोधक में रखेंगे हम उसको, किसमें रखेंगे, प्रत्येक बोधक में। अच्छा एक और चीज साथियों देखनी है आपने, प्रत्येक शब्द आ जाए उसको भी हमने प्रत्येक बोधक निश्चित संख्यावाचक में रखना है, अलग से नहीं रखना उसको, ठीक है। जो प्रत्येक बोधक निश्चित संख्यावाचक विशेषण के भेद में है, ओके। तो भाई ये हो गया हमारा छह भेद निश्चित संख्यावाचक विशेषण। एक एक चीज को आपने पढ़ लेना, पूर्णांक बोध, फिर अपूर्ण, अपूर्णा, अपूर्णांक बोधक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक, समूहवाचक, प्रत्येक बोधक, ठीक है, छह के छह पढ़ा दिए। आगे देखिए साथियों क्या है हमारे पास, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण क्या है जी, पढ़िए भाई इसको, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण।
इन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों से बहुत्व का बोध होता है। क्या होता है? बहुत्व। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है साथ ही दो भेद है इसके। बहुत्व मतलब बहुत ज़्यादा, उससे अनिश्चित, उसे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहा जाता है। जैसे विशेषण तो है ही यही इंपॉर्टेंट, और लेकिन जो संख्यावाचक विशेषण का जो दूसरा भेद है वो है कभी कभी दो पूर्णांक बोधक साथ में आकर अनिश्चयवाचक बन जाते हैं। देखिए साथी, जैसे पुस्तकालय में असंख्य वस्तुएं हैं, युद्ध में बहुत सारे सैनिक मारे गए, दो चार दिन लगेंगे, चालीस पचास रुपए दो, ठीक है। तो ऐसे जो शब्द आएंगे ना, असंख्य यानी निश्चित नहीं है संख्या भाई। अनिश्चित संख्यावाचक में क्या है कि वहां पर अ लग गया निश्चित के आगे, ठीक है, अनिश्चित संख्यावाचक है जी। असंख्य जिसकी संख्या ही नहीं है, बहुत सारे, बहुत सारे शब्द। और दूसरी बात साथियों आपने ये याद रखनी है कि भाई बहुत शब्द जो है ये अनिश्चित संख्यावाचक में भी आता है। आप ये मत समझ के चलिए कि ये परिमाणवाचक में ही प्रयुक्त होगा, परिमाणवाचक भेद में नहीं। बस दिक्कत ये होनी चाहिए कि आपके सामने जे जो सैनिक शब्द हैं वो गिने गिनने योग्य हो। सैनिक गिने जा सकते हैं ना, चीज़ें गिनी जा सकती हैं, जो मापी तोली जा सकती हैं वो कोई परिमाणवाचक में आएंगी, लेकिन जो गिनने लायक होंगी वो अनिश्चित संख्यावाचक में आएंगी, लेकिन उनके सामने बहुत शब्द हो सकता है, असंख्य शब्द हो सकता है, दो चार दिन लगेंगे या चालीस पचास ऐसे शब्द आ जाएं, अनिश्चित हैं भाई, ठीक है। दो चार लोग जाओ और ये काम करके आओ, वहाँ पर दो चार लोग भाई अनिश्चित संख्यावाचक, क्योंकि दो चार लोग से निश्चित संख्या का बोध नहीं होता है भाई। तीन लोग भी जा सकते हैं उसमें, पांच भी जा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से साथियों ये याद रखना है, दोनों ही वेदों को आपने अच्छे से पढ़ना है। आगे हमारे पास जो है साथियों, यहाँ पर आपने देख लेना है जे परिमाणवाचक विशेषण तीसरा भेद है। इसमें क्या है, जिस विशेषण से किसी नाप तोल का बोध होता है उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे कि वह दो लीटर तेल लाया, ठीक है, बीमार को थोड़ा पानी देना चाहिए। उपर्युक्त वाक्य में दो लीटर और थोड़ा पानी जो है परिमाणवाचक विशेषण में आता है। और परिमाणवाचक विशेषण के भी आगे दो भेद हैं, कौन कौन से हैं? ओके साथियों देखिए, परिमाणवाचक विशेषण के आगे दो भेद हैं, इसके भी निश्चित आएगा पहले, सबसे पहले पहला भेद, फिर दूसरा अनिश्चित। देखिए साथियों, निश्चित परिमाणवाचक में क्या आएगा, जिसमें एक निश्चित संख्या या नाप को विशेषण के रूप में प्रयोग किया जाता है। जैसे देखिए, ये खाने पीने वाली, तोलने वाली, मापने वाली वस्तुएं जो हैं परिमाणवाचक में आती हैं। जैसे निश्चित परिमाणवाचक, निश्चित संख्या आ जाए, दो किलो बेसन, एक लीटर तेल, ठीक है, एक लीटर पेट्रोल, ठीक है, तो भाई ये वाली चीज़ें जो है निश्चित परिमाणवाचक में आ गई। आगे देखिए अनिश्चित परिमाणवाचक में क्या है, जहाँ विशेषण में शब्दों का प्रयोग अनिश्चितता के साथ या अनिश्चितता के आधार पर किया जाए, जैसे कि परिमाणबोधक विशेषण अधिकांशतः भाववाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक संज्ञा के साथ ही प्रयोग होते हैं। अभी देखिए साथियों, थोड़ा पानी दो, कम खाना खाना चाहिए, अधिक परिश्रम करना चाहिए, तो मतलब ऐसे शब्द आ जाएं, थोड़ा, बहुत, अधिक, लेकिन उसके साथ जो है जो संज्ञा लगी होनी चाहिए वो वो गिनने लायक ना हो, वो मात्रावाचक हो, उसको मापा तोला होना चाहिए, ठीक है। पानी को गिना नहीं जा सकता, मापा तोला जा सकता है, ठीक है। खाना को गिना नहीं जा सकता, वही मापने तोलने वाली चीज़ है भाई। परिश्रम, ठीक है, जो माप मापा या तोला जा सकता है, इस तरह से नहीं अनुमान लगाया जा सके, ठीक है। तो भाई इस तरह से तो परिमाण बोधक जो है ये अनिश्चित वाचक विशेषण में देखिए साथी समूहवाचक संज्ञा इसमें आ जाती है, द्रव्यवाचक संज्ञा आ जाती है, भाववाचक संज्ञा इसमें आ जाती है, जिसका हमने विशेषता बताई होनी बतानी होती है, ठीक है साथियों। तो इस तरह से है ये परिमाणवाचक विशेषण का भी भेद। और आगे हमने अभी पढ़ना है सार्वनामिक विशेषण। क्या पढ़ना है साथियों? सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। अभी इसको पढ़ लेते हैं, क्या है जी, थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा होगा, साथ में पढ़ लेते हैं। सार्वनामिक विशेषण, जब कोई सर्वनाम संग, सर, सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द से पहले आए तथा विशेषण शब्द की तरह संज्ञा की विशेषता बताए, ठीक है, संज्ञा की विशेषता बताए, ओके, याद रखना है, जब कोई सर्वनाम संज्ञा शब्द से पहले आ जाए उसको हम सर्वनाम विशेषण कहते हैं। जैसे देखिए साथी, ये वाला, वह आदमी क्रोधी प्रवृत्ति का है, तो वह शब्द जो है जहाँ पर वो सार्वनामिक विशेषण आएगा, क्योंकि उसके बाद जो है संज्ञा आ गई है। किस छात्र ने गृह कार्य नहीं किया है, तो यहाँ पर किस शब्द को हम जो है संज्ञा सर्वनाम विशेषण के रूप में लेंगे, क्योंकि छात्र शब्द यहाँ पर हमारे पास जातिवाचक संज्ञा आ गया, ठीक है। तो इस तरह से साथियों, तो इसके चार भेद हैं मुख्यतः, वो आपने देख लेने हैं। निश्चयवाचक सर्वनाम विशेषण, अनिश्चयवाचक सर्वनाम विशेषण, प्रश्नवाचक विशेषण, प्रश्नवाचक सर्वनाम विशेषण और संबंधवाचक सर्वनाम विशेषण। देखिए साथियों, तो इसमें क्या है, पहले निश्चितवाचक सर्वनाम विशेषण, इसको संकेतवाचक भी कहा जाता है साथियों, ठीक है। इसका अन्य नाम संकेतवाचक सर्वनाम विशेषण भी है। तो इसमें क्या रहता है, जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों में निश्चय की स्थिति हो, निश्चय हो, ये पुस्तक, वह पुस्तक, वो लड़का, ठीक है, ऐसे शब्द, वह घर, ओके, ऐसे शब्द जो है निश्चितवाचक सर्वनाम विशेषण में आ जाते हैं। बस दिक्कत ये होनी चाहिए कि सर्वनाम लगा हो और उसके बाद संज्ञा लगी होनी चाहिए, ठीक है। अनिश्चितवाचक सर्वनाम में क्या आएगा, जिन संज्ञा सर्वनाम शब्दों में प्रयुक्त विशेषण में अनिश्चय की स्थिति हो, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, जैसे कोई शब्द, कोई लड़का, कौन सा कार्य, कोई व्यक्ति, कुछ काम, है ना, ऐसे शब्द आ जाए, कोई, कुछ, कोई आ, किसी, है ना, ऐसे शब्द, तो वहाँ पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम ये भी आसान है भाई, जहाँ संज्ञा या सर्वनाम शब्दों में विशेषण शब्दों के रूप में पूछा जाए, ठीक है, वहाँ प्रश्नवाचक सर्वनाम रहता है। जैसे कौन आदमी, बस ये है कि सर्वनाम आना चाहिए लेकिन उसके बाद संज्ञा आनी चाहिए, कितने रुपए, क्या काम, ठीक है, ऐसे शब्द साथियों। आगे देखिए, संबंधवाचक सर्वनाम भी होता है साथियों, संबंधवाचक सर्वनाम विशेषण, ठीक है, तो ये तो सर्वनाम का भी भेद है लेकिन इसमें भी काउंट किया जाता है। तो मुख्यतः चार भेद जो हैं आपने सर्वनाम के यानी सर्वनामिक विशेषण के लेके चलने हैं, जो चारों ही भेद आप याद करेंगे। जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों में विशेषण के रूप में संबंधों को व्यक्त किया जाए वहाँ पर संबंधवाचक सर्वनाम रहेगा। अच्छा, एक बात जो आपने देखनी है, बस ये जो संबंधवाचक वाचक है जो, ठीक है, पुस्तक शब्द जहाँ पर हमारे पास संज्ञा है तो उससे पहले जो सर्वनाम आया बस संबंधवाचक है, ठीक है, तो बस ये वो कलम आना था जहाँ पर, वो कलम, ठीक है, जो वो जिसका जितना, ऐसे शब्दों का संज्ञा शब्द आए वहाँ पर संबंधवाचक सर्वनाम, ठीक है। अच्छा साथियों, एक प्रविशेषण भी होता है। प्रविशेषण क्या होता है उसको पढ़ लीजिएगा। प्रविशेषण ऐसे शब्द जो विशेषण की विशेषता बतलाते हैं प्रविशेषण कहलाते हैं। ऐसे शब्द जो विशेषण की विशेषता बतलाते हैं प्रविशेषण कहलाते हैं। जैसे वह बहुत परिश्रमी है, शीला अति विनम्र लड़की है। इन दोनों वाक्यों में परिश्रमी और विनम्र विशेषण है तथा बहुत व अति प्रविशेषण है। कुल मिला के एक ही बात है भाई, जहाँ पर विशेषण की ही विशेषता बतलाई जा रही हो, विशेषण की ही विशेषता बतलाई जा रही हो। वैसे तो परिश्रम जो है भाववाचक संज्ञा, जब परिश्रमी बन गया ना, परिश्रमी शब्द, तो वो विशेषण बन जाता है। देखिए साथियों, बहुत परिश्रमी है, बहुत शब्द जो है वो प्रविशेषण है और विशेषण क्या है, परिश्रमी। शीला अति विनम्र है, तो यहाँ पर शीला अति विनम्र लड़की है, तो देखिए विनम्र ये विशेषण है और अति शब्द यानी अति यानी बहुत, अत्यधिक, तो ये अति जो है जो प्रविशेषण हो गया, तो विशेषण की ही विशेषता बतलाना प्रविशेषण हो जाता है। अच्छा साथियों, ये भी आपको करवाया था, व्युत्पत्ति की दृष्टि से सर्वनाम विशेषण के दो भेद होते हैं, मौलिक या मूल सर्वनाम विशेषण भी कहेंगे इसको, या फिर यौगिक सर्वनाम विशेषण, ठीक है। मौलिक मूल बोल दिया, हाँ, मूल सर्वनाम विशेषण क्या होता है, जो सर्वनाम बिना किसी रूपांतर के विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है। रूपांतर यानी उसमें कोई चेंज नहीं होता, जैसे वह लड़की, कोई लड़का, कुछ विचार, कुछ विद्यार्थी, ऐसे, ठीक है, ऐसे शब्द जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है, वो व्युत्पत्ति के आधार पर, ओके। ऐसे शब्द आ जाएं जो सर्वनाम मूल सर्वनाम में प्रत्यय आदि जुड़ जाने से विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है, उसे यौगिक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। देखिए, ऐसा, कितने, इतना, ऐसे शब्द आ जाए तो वहाँ पर साथियों कौन से सर्वनाम आएँगे? वहाँ आएगा साथियों यौगिक सर्वनाम, ठीक है। यह से जो यौगिक सर्वनाम बने वो जे वाला बना, इतना, इतने। वह से जो यौगिक सर्वनाम बने उतना, उतने, उतनी, वैसा, वैसे, ना। जो से बना जितना, जितनी, है ना, इस तरह से। और कौन से कितना, कितनी, कितने, ठीक है साथियों। तो ये रहा आज का वीडियो, ये देख लीजिएगा, पीडीएफ आपको थोड़ी देर में उपलब्ध करवाऊंगा। छह भेद जो हैं सर्वनाम विशेषण के रहते हैं, लेकिन व्युत्पत्ति के आधार पर सर्वनाम विशेषण के दो भेद रहते हैं, मौलिक और यौगिक, ठीक है। ये बहुत ही आसान है। मौलिक सर्वनाम विशेषण वह रहते हैं जिनमें कोई परिवर्तन नहीं आता है, वह, कोई, कुछ, यह, ठीक है, इस तरह से सर्वनाम। लेकिन यौगिक सर्वनाम जो हैं वो मूल सर्वनामों के प्रत्यय के साथ जुड़कर बनते हैं। तो साथियों मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, धन्यवाद।